क्या आप भारतीय cricket टीम को कुछ टिप्स देना चाहेंगे ताकि हम फिर से वर्ल्ड कप जीत सकें?
मुझे लगता है उन्हें cricket खेलना आता है, मैं इस बारे में क्यों कुछ कहूँ? पर अभी कप कैसे जीता जाए? कप जीतने की कोशिश मत करिए, बस उस कमबख्त बॉल को मारिए। अगर आप इन करोड़ों लोगों की सोचने लगे जो कप के लिए चिल्ला रहे हैं, आप बॉल को मिस कर देंगे। <laughs> या फिर अगर आपने उन तमाम काल्पनिक चीजों के बारे में सोचा जो आपके वर्ल्ड कप जीतने पर होंगी, तो बॉल आपका विकेट चटका देगी। आप कप की चिंता ना करें, आप करोड़ों लोगों की चिंता ना करें, आप भारत की चिंता ना करें, आप बस उस बॉल को मारिए। इस वक्त क्योंकि गोल ओरिएंटेड होने का यही मतलब है, यानी कि हम सोच रहे हैं कि मंच पर कैसे खड़ा होना है, ऐसा कैसे दिखना है, हमारे मैच जीतने के बाद इंटरव्यू कैसे देना है। नहीं नहीं, वो सब चीजें हो जाएँगी। अगर आपने इंटरव्यू अनाड़ियों की तरह भी दिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बॉल को जमकर मारिए, बस यही तो मायने रखता है।
Hello?
अगर आपने मौजूदा प्रोसेस को सही किया, इस समय अभी हम जो भी कर रहे हैं, अगर आप ठीक से सांस लें, आप लंबा जिएँगे। लंबी उम्र कैसे पाऊँ, लंबी उम्र कैसे पाऊँ, और हाँफ रहे हैं, लंबी उम्र कैसे पाऊँ, लंबी उम्र कैसे पाऊँ, आप मर जाएँगे। अगर आप ठीक से सांस लें, ठीक से खाएँ, ठीक से बैठें, आप लंबी उम्र जिएँगे।
So how to win the World Cup? Don't think about that.
उस बॉल को कैसे मारूं, विरोधी के विकेट कैसे चटकाऊं, बस इतना ही आपको सोचना है। वर्ल्ड कप के बारे में मत सोचिए, वरना वर्ल्ड कप से आप बाहर ही हो जाएँगे। कोई वर्ल्ड कप नहीं, बस बॉल, बैट और विकेट्स, बस इतना ही है कि नहीं? हम्म, हेलो, बस इतना ही। आपको स्कोर भी नहीं गिनना है। उस गेंद को मारिए, मारिए गेंद को। वहाँ आपके स्कोर गिनने के लिए पेशेवर लोग हैं, आप क्यों स्कोर गिन रहे हैं? ये सलाह अच्छी है?